नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel India ki jan kisan में। आप देख रहे हैं धान की फसल और दोस्तों हम आज इसमें बात करने वाले हैं कि धान का अंतिम चरण चल रहा है। हम सबसे पहले जो इसमें रोग आता है अंतिम चरण में, कीटनाशक, फंगिसाइड वगैरह सब कुछ डाल देते हैं लोग, लेकिन अंत समय में जो रोग आता है दोस्तों उसको बोलते हैं हल्दी वाला रोग। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा हल्दी वाला रोग, जिसको बोलते हैं दोस्तों ब्लास्ट रोग। जैसे कि इस तरह से अगर दोस्तों यह रोग बाली में आ जाए तो देखिए बाली कितनी ख़राब हो चुकी है। और ये रोग आने के बाद, ये रोग आने के बाद इसका निकलना बहुत मुश्किल होता है। चाहे अगर ये धान बीज में आ जाए, यानी कि हमारी जब कटिंग होती है धान, उस टाइम अगर ये दाने के साथ आ जाता है तो दोस्तों इसको निकालना बहुत मुश्किल होता है। इसको उड़ाने के बाद भी नहीं निकल पाता है, छानेंगे तो छनता भी नहीं है क्योंकि ये वेटेड होता है, वजनदार होता है। तो हम इसके निदान, इसके रोकथाम कैसे करें, तो इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे पूरी संपूर्ण। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए होंगे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अंतिम समय में हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा कि अंतिम समय में ऐसा क्या काम करें कि हमारी धान की पैदावार बढ़ सके। कीटनाशक, टॉनिक वगैरह सब कुछ सब लोग डाल चुके हैं, तो अब हमें अंतिम समय में क्या प्रयत्न करना चाहिए कि हमारे उत्पादन और बढ़ सके, इसका वजन बढ़ सके। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे क्योंकि आप भी सोच रहे होंगे कि चलो हमें कुछ मिल जाए, पीला रोग, हल्दी रोग के बारे में, ब्लास्ट रोग के बारे में कुछ जानकारी मिल सके। तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं इस रोग के बारे में, तो हम आपको दिखा दें, ये देख रहे हैं पहले। तो दोस्तों ये होती है एक दवाई, ये होती है एक दवाई हल्ला बोल। इसमें दोस्तों अगर हम कंटेंट की बात करें, आप हल्ला बोल या कोई और नाम से ले सकते हैं। दोस्तों इसमें कंटेंट होता है टेबिकानोजोल 18.5 परसेंट, ठीक है। टेबिकानोजोल लेना है आपको, जो आपको इस कंटेंट की जो भी दवाई मिलती है मार्केट में 18.5 परसेंट, अठारह पॉइंट थ्री परसेंट टेबिकानोजोल, अच्छे से सुनिएगा, ये मत बोलना कि आप बार बार एक ही बात रिपीट कर रहे हैं, ताकि आपको वीडियो पूछ ना करना पड़े। और टेबिकानोजोल 18.3 परसेंट, फाइव परसेंट वाली जो भी आपको मार्केट में दवाई अवेलेबल हो, ज़्यादा महंगी नहीं आती है। ये कंटेंट में आपको इसमें दवाई डालना है। दोस्तों इससे क्या होगा कि जो भी आपके प्लाट में अगर ये हल्दी वाला रोग आता है, ब्लास्ट रोग आता है, तो इसकी रोकथाम पूरी तरह से हो जाती है। इसकी रोकथाम कैसे करें, तो दोस्तों आपके प्लाट में जिधर से रोग नहीं है आपको उधर से स्प्रे करना चालू करना है और जिधर साइड रोग ज़्यादा है उधर साइड पे लास्ट पे ख़त्म करना है, ठीक है। और दोस्तों इसको डालने से आपके प्लाट में हल्दी वाला रोग बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, कुछ भी नहीं रहेगा।
ठीक है दोस्तों, और इसका अंतिम समय वेट कैसे बढ़ेगा दोस्तों? तो अंतिम समय आप सब कुछ डाल चुके हैं तो इसका वेट बढ़ने का सिर्फ एक ही चारा है कि आप अगर पानी लगता है तो पानी दीजिए, नहीं लगता है तो मत दीजिए, और पौधे में अंतिम समय तक धान को सूखने दीजिए। पौधे का पूरा रस बाली ने लेना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपकी धान की बाली हरी हो और आप पहले ही काट दें, ऐसा नहीं करना है। धान की बाली को पूरी सूखने दे, पूरा पौधे का रस उसको लेने दीजिए, उसके बाद उसको कटिंग करिएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपकी बाली बहुत अच्छी हो जाएगी। हर एक धान में दोस्तों ये रोग अधिकतर आता है, आप देख सकते हैं। हमने दोस्तों इसमें ये स्प्रे कर दिया है टेबिकानोजोल अठारह पॉइंट फाइव, अठारह पॉइंट फाइव परसेंट। आप देख सकते हैं कहीं भी बाली में ये रोग नज़र नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारे धान आने को तैयार है, लेकिन दोस्तों इसको अभी और सूखने दे। ऐसा नहीं है कि इतना इतनी आई है बाली और आपने कटा ली, इसको पूरा सूखने दे, क्योंकि इसमें कुछ दाने हरे हैं, दाने कच्चे नहीं होना चाहिए, तो आपकी धान का वेट अच्छा खासा बढ़ेगा। आप भी चाहते हैं आपकी धान की अच्छी उपज, चमकदार दाना, वजनदार दाना, तो जुड़ जाइए हमारे चैनल से, आपको संपूर्ण जानकारी मिलती रहेगी। ठीक है दोस्तों, आप धान ही धान देख रहे हैं। अभी हमारे चैनल पे कंटिन्यू धान का वीडियो डल रहा है, आप कहीं से भी कोई भी वीडियो देख सकते हैं। ये देख रहे हैं दोस्तों धान की अच्छी फसल, अच्छी पैदावार। इसके बाद आने वाले समय में मक्का, गेहूं, सरसों, चना, मटर, हर एक चीज़ की आपको जानकारी मिलती रहेगी। सब्जी, भाजी, खेती बाड़ी, दूध, दही, गाय, भैंस, सबसे आपको जानकारी मिलती रहेगी किस किस प्रकार से कब कब क्या करना होगा। ठीक है दोस्तों, इस दवाई को याद रखिएगा, हल्ला बोल, जो कि हल्दी वाला रोग या जिसको बोलते हैं ब्लास्ट रोग, बहुत काम पड़ती है दोस्तों ये दवाई। मात्र पाँच सौ रुपये में आती है, इसको डेढ़ एकड़ में आप स्प्रे कर सकते हैं। आधा लीटर की दवाई आती है इसमें, और आप इसको डेढ़ एकड़ में स्प्रे कर सकते हैं आराम से। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें।